हेलो एवरिवर्ण वेल्कम टू क्लास नंबर 59 अप दे चेप्टर डिजिटल लॉजिक तो आज हम पढ़ेंगे कुछ हमें दो डैसिमल नमबर कि फूब में अड करना है सायंटीफिक नोडिशन की फॉर्म-े मतलब जाएसे कि मीमिका प्रॉइट किया गया है पहरे लिग लेते हैं 8.70 into 10 to the power minus 1 8.70 into 10 to the power minus 1 another number is 9.95 into 10 to the power 1 9.95 into 10 to the power 1 तो पहले हम क्या करेंगे जब कि हमें इसको scientific notation यह फिर जैसे कि हम जानते हैं normally हम जैसे protein point number को represent करते हैं इस form में अगर represent करना चाहते हैं तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा दोनों के numbers को balance करना पड़ेगा तो या तो दोनों को 10 to the power 1 के form में लाना पड़ेगा या तो दोनों को 10 to the power minus 1 के form में लाना पड़ेगा तो हम क्या करते हैं दोनों को 10 to the power 1 के form में ले आते हैं तो यहाँ पर क्या है 8.70 यह फिर इसको 10 to the power minus 1 के form में ले आते हैं तो यहाँ पे यह जो तो नमबज हैं इनको अगर management करेंगे तो कैसे करेंगे possible नहीं है क्योंकि दोनों का exponent अलग-अलग है तो यहाँ पे दूनों का exponent पहले हमें क्या करना diferença ना पड़ेगा तो तो इसको अगर हम represent करें ऐसे 0.870 तो इसका value क्या हो जाएगा 10 to the power 0 अगर हम इसको represent करेंगे 0.0870 तो इसका value हो जाएगा 10 to the power 1 अभी हम क्या करेंगे यह हो गया power 10 to the power 1 यह already 10 to the power 1 है अभी दो लोगे add कर सकते हैं 9.95 plus 0.0870 अभी add करेंगे 0 plus 0 0 7 8 plus 5 13 3 1 9 plus 1 10 0 1 10.0370 तो क्या मिला हमें 10.0370 एंड एक्सपनेट वाला पार्ट क्या है एक्सपनेट वाला पार्ट हमारा जैसे की नॉर्मली था एक्सपनेट वाला पार्ट वही है एक्सपनेट वाला पार्ट हमारा है 10 to the power 1 तो पता चला कि कैसे हम क्या कर सकते हैं add कर सकते हैं दो numbers को तो अगर हम इसको represent करेंगे अगर हमें बोला जाएगा कि यह जो हमें इसको normalize 파्म में represent करो तो normalize प्लम में क्या करते हैं एक ही डिजिट को रख़ते हैं integer पार्ट में और बाके सारी पार्ट को हम fractional पार्ट में क्या करते हैं represent करते हैं आपके तो ऐसे साथ तो कैसे करेंगे 8.70 इंटू 10 दिपर माइनस 1 है तो अगर हम इसको लिखेंगे 0.870 इंटू 10 दिपर 0 हो जाएगा अगर हम इसको फिर रिप्रेजेंट करेंगे 0.0870 इंटू 10 दिपर 1 तो यहाँ पर exponent मैच होगे exponent मैच होने होते वक्त value हमें यहाँ पर क्या मिला 0.0870 पता चला कि कैसे हम exponent को मैच कर सकते हैं उसके बाद और एक question है add the following two decimal numbers in scientific notation and find the result in normalized form normalized form में हमें result provide करने के लिए बोला गया है जो कि हम already कर चुके है ओके तो क्या करेंगे 8.70 इंटू 10 दिपर माइनस 1 एनदर 1 is 9.95 इंटू 10 दिपर 1 तो पहले हम क्या करेंगे addition operation को करने के लिए दोनों के exponent को मैच करेंगे तो इसका मैच करने के लिए 0.0870 इंटू 10 दिपावर 1 और यह है 9.95 इंटू 10 दिपावर 1 अभी क्या करेंगे दोनों को add करेंगे दोनों को add करने के बाद हमें क्या मिलेगा 10.0370 अभी क्या है नोर्मयाइस्ट न्हूर्मॉर से देख चुके हैं तो पता चला कि अगर आपको बोले add करो एड करने के बाद उसको नॉर्माइस्ट पर में रिप्रेजंट करो तो कैसे कर सकते हूं उसके बाद आते हैं और एक तरागे नमबर एड़ फॉलोइंग टू प्रोटिंग पॉइंट नमबर एंड फाइंड रिजल्ट इन नर्मलाइश्ट फॉर्म में रिजल्ट को प्रोवाइड करने के लिए बोला है तो क्वेश्चित क्या बोला है जिरो पॉइंट फाइव प् गर सकते हैं जैसे कि जिरो फॉइंट 5 है तो इसको हम कैसे करसकते हैं हम करेंगे किस पॉर्म में वाइनरी की फॉर्म में जिरो पॉइंट जिरो पॉइंट जिरो फिर से तू के साथ क्या मिलेगा जिरो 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 पॉइंट फाइब जिरो जिरो फाइब जिरो पॉइंट के बाद हमें या भी क्या मिला 0.0001 तो अगर इसको हमें normalized form में represent करना है तो integer part में 1 bit होना चाहिए और वो 1 bit 1 होना ज़रूरी है तो अगर इस 1 को हम यहाँ पे लाएंगे तो यहाँ पे और extra 0 add कर सकते हैं इसकना 0 हम add करना चाहते हैं बट इस 1 को इधर लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा इस 1 को इधर लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा अगर हमारा number है यहाँ पे 123.5 और इसको अगर मुझे लिखना है 1235 तो वहाँ पे क्या करना पड़ेगा 10 दिपर-1 करना पड़ेगा मतलब इस particular point को मुझे यहाँ पे लाना है अगर मुझे मेरे point को left side में लेना होता तो मेरा exponent का power positive होता but point को अगर मुझे right side में लेना है तो exponent का power मेरा negative होगा तो कितना bit लेना है 4 bit तो 1.000 पाकि सब 00 ही है 1 point उसके बाद 00 ही है क्योंकि सिर्फ एक ही 1 है तो कितना bit मैंने लिया पीछे मां चार तो यहां पर होगा two to the power minus four this is the normalized form representation of a protein point number after performing edition operation पता चला कैसे normalized form में represent कर सकते हो यहां पर और एक question आपको provide क्या गया है multiply the following two protein point number and find the result in normalized form तो multiply करो multiply करते बक्त जो हमारा exponent है base अगर सेम है तो exponent क्या करते है एड करते है तो exponent क्या है 10 plus minus minus five 10 minus five equals to five ओके अभी हम क्या करेंगे इन दो numbers को multiply करेंगी तो इन दोनो numbers को अगर करेंगे तो वैल्यू हमें क्या मिलेगा अगर इन दोनों नंबर्स को िियुक्त हैं एक नंबर है और एक को normalized एक प्रेजट करना है डेसिमल फॉर्म में तो कैसे कर सकते हैं एक डिजट रहेगा वान पॉइंट यहां पर जिरो मतला भी जो पॉइंट है इधर शीप्ट हो रहा है पॉइंट अगर इधर शीप्ट हो रहा है तो मतला पोजिटिव exponent increase over 1.0212 into 10 to the power 6. Okay, this is the normalized form representation of a floating point number. Okay, next question क्या है जगते हैं? Multiply the floating to floating point number and find the result in normalized form. तो यहां पर हमारा floating point number किस form में है? binary के form में है. तो base को पहले क्या करेंगे? 2 to the power minus 1, plus minus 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 2, means 2 to the power minus 3. उसके बाद जो binary numbers हैं, दोनो binary numbers को multiply करेंगे. तो दो binary numbers को हम कैसे multiply करेंगे? normally जैसे multiply करते हैं, उसी तरह से multiply करेंगे. Okay, so दोनो binary numbers को हम यहां पर multiply करेंगे. दोनो binary numbers को normally, आप binary numbers को कैसे multiply करते हैं? 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. multiply करोगे multiply करने के पाद हमें जो number मिलेगा उस number क्या करेंगे जबकि एक ही digit के बाद point है हमें जो result मिलेगा वहाँ पे भी हम एक ही visit के बाद ही point दे देंगे okay तो multiply करने के बाद हमें result क्या मिलेगा one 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 zero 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 यह आपको खुद से multiply करके देखना है यह आ रहा है कि नहीं अगर यह आएगा तो यहां पर एक ही टीजिट के पास जबकि point है तो यहां पर point देदेंगे ओके 1.11000 तो यह और जो बाइनरी नंबर मेंसे एक में- घॉन पॉनन आएगा गैज वो भी एब μαंज उन फॉरो जीरो जीरो रिंटो तू टुस्टी पवार मीनस थी इसको हुँ 0 0 किर सकते हैं 1.110 into 2ٌ टेभर ऊइनस टुरी तरी थी तो दिस इस डाfight आप लोगों को समझा गया है तो नेक्स्ट क्लास में हम डिसकुस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में आज के लिए इतना की थैंक यू